नमस्कार friends, welcome to Dronacharya education. Friends, आज का इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि सेंट्रल बीएड में पूछा गया था। ये सीरीज में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ही डिस्कस करेंगे जो भी आपका सेंट्रल बीएड Entrance के लिए इंपॉर्टेंट होगा। 2024 के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। ये सीरीज में हम बहुत सारे क्वेश्चंस को जो कि आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद है तो लाइक करिए एंड आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन होगा, which of the following teachers would prove to be the best mentor for children. इनमें से जो कि कौन सा शिक्षक जो कि है बच्चों के लिए सबसे बेस्ट मेंटर ज्ञान गुरु जो कि हो सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो कि आपका ऑप्शन रहेगा the one who identifies with them and understand their need. ऐसे टीचर जो कि है उनको आइडेंटिफाई कर सके और उनका जो कि है नीड्स को जो है समझ सके। ओके, नेक्स्ट होगा the one who has the best artistic skill, वह जिसके पास श्रेष्ठ कलात्मक कौशल है। ऑप्शन थ्री होगा the one who keep subject content at the centre, जो विषय वस्तु को जो है केंद्र में रखता है। ऑप्शन फोर होगा the one who has special skills and technique to teach, जिसके पास जो कि है स्पेशल स्किल्स होगा और टेक्निक होगा पढ़ाने का। ओके, तो यहाँ पर जो कि आपका राइट आंसर रहेगा जो कि बेस्ट मेंटर जो कि हो सकते हैं फ्रेंड, इसका सही आंसर होगा the one who identifies with them and understand their needs. बच्चों को जो कि है समझ सके और उनको आइडेंटिफाई कर सके, ये जो कि है सबसे बेस्ट मेंटर जो कहलाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर वन जो कि है सही आंसर हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है the UN convention on the rights of the childrens which requires the state to protect the children from. तो यहाँ पर जो कि एक यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन जो कि रहेगा CRC rights of the children, इसमें जो कि है चिल्ड्रन को जो कि है कैसे जो कि है प्रोटेक्ट करता है ये। ऑप्शन में रहेगा all form of abuse, harassment and struggle. Option दो रहेगा all form of violence, torture and degrading punishment. Option three है all form of violence, abuse, school punishment and option four है all form of harassment, torture and struggle. दोस्तों यहाँ पर जो कि आपका सही आंसर होगा ये all form of violence, torture and degrading punishment, ये आपका सही आंसर हो जाएगा जो कि United Nation convention on the rights of the childrens के अंडर में जो कि यहाँ पर रूल्स होता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर टू जो कि यहाँ पर आपका सही होगा। ठीक है, इससे जो कि है चिल्ड्रंस को जो कि है प्रोटेक्ट करता है।
नेक्स्ट है Wardha scheme of basic education was also known as. Wardha scheme of basic education को और भी क्या बोला जाता है? ऑप्शन में रहेगा new scheme of independent India, new India education scheme या फिर न्यू ईरा एजुकेशन पॉलिसी या फिर नई तालीम। दोस्तों यहाँ पर आपका सही आंसर जो कि रहेगा बेसिक एजुकेशन को जो कि है नई तालीम जो कि है बोला जाता है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है dysgraphia is a type of learning disability in which learner faces difficulty in. तो लर्निंग डिफिकल्टी जो कि है बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। तो यहाँ पर जो कि आपका डिसग्राफिया के बारे में पूछा गया है, डिसग्राफिया जो कि कैसे जो कि ये कैसे डिफिकल्टी को जो कि दिखाता है। ऑप्शन में यहाँ पर हम देखें तो performing accurate maths calculation and learning number related concept, mathematics से रिलेटेड है डिसग्राफिया, या फिर constructing meaningful and effective structure, expressive writing, writing से रिलेटेड है, या फिर recalling words, names, numbers, reading, writing, spelling. तो यहाँ पर हम देखें तो दोस्तों डिसग्राफिया जो कि यहाँ पर आपका रहेगा ये ये राइटिंग से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर टू जो कि यहाँ पर आपका सही होगा। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर हम देखें तो मैथ्स जो कि रिलेटेड है ये आपका रहेगा डिसकैलकुलिया जो कि होता है मैथ्स से रिलेटेड होता है। ओके, और भी डिसेबिलिटीज़ के बारे में आप पढ़ सकते हो। ये आपका 2023 में जो कि आपका क्वेश्चन पूछा गया था CUET BEd में, ये आपका क्वेश्चन होगा। नेक्स्ट है scheme for higher education youth in apprenticeship and skills is a scheme of government of India for graduate students to get. तो यहाँ पर जो कि स्कीम के बारे में जो कि बोला है, जो कि श्रेयस, श्रेयस जो कि स्कीम जो कि है किससे रिलेटेड है, स्टूडेंट्स को किस तरीके से जो कि ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है, कैसे जो कि ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है जो कि ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को। ओके, तो यहाँ पर जो कि ऑप्शन देख सकते हो teacher train, training, vocational training, industrial training या फिर काउंसलिंग ट्रेनिंग। दोस्तों यहाँ पर जो कि राइट आंसर रहेगा ये इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग से जो कि रिलेटेड होगा, श्रेयस स्कीम जो कि होगा फॉर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। सो नेक्स्ट है it shall be the endeavour of every state and every local authority within the state to provide adequate facilities for instruction in the mother tongue at the primary stage of education to children belonging to linguistic minority groups, which article of our constitution deals with it. तो दोस्तों प्राइमरी स्टेज में जो कि है मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो कि है मदर टंग होना चाहिए। ये सारे जो कि फैसिलिटी जो कि इसके रिलेटेड जो भी होगा ये कौन सा आर्टिकल में जो कि बोला गया है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में। ऑप्शन में रहेगा आर्टिकल 350 ए या फिर 15 ए, 21 ए एंड ट्वेल्व ए। दोस्तों यहाँ पर जो कि आपका सही आंसर होगा ये आर्टिकल 350 ए में जो कि ये बोला गया है। ऑप्शन नंबर वन जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। ठीक है, next, सो नेक्स्ट है what is the status given to English language by the constitution of India. English language जो की है इसका स्टेटस क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में? Link language, official language, national language या फिर एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज। ओके, तो यहाँ पर हम देखें तो दोस्तों इसका जो कि सही आंसर ये हो जाएगा ये एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। इंग्लिश जो कि है एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज होगा कॉन्स्टिट्यूशन का। ठीक है, नेक्स्ट है, सो नेक्स्ट है what is the central theme of the nineteen century Malayalam novel Saraswati Vijayan. Nineteen century का जो कि एक नोवेल जो कि रहेगा मलयालम नोवेल सरस्वती विजयन, इसका जो कि सेंट्रल थीम क्या है? फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर रहेगा जो कि ये emancipative potential of the colonial education, option number three जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है the slogan Satyamev Jayate was widely popularised by whom. किसने सत्यमेव जयते स्लोगन को व्यापक रूप से लोकप्रिय बनाया था? ऑप्शन में रहेगा बाल गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस, मदन मोहन मालवीय, राम प्रसाद बिस्मिल। फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ये मदन मोहन मालवीय जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, next, India wins freedom was author by. India win freedom का लेखक कौन है? ऑप्शन में रहेगा महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, रविंद्रनाथ टैगोर, अब्दुल कलाम आजाद। राइट आंसर यहाँ पर आपका रहेगा Abdul Kalam Azad. Okay, so friend ये सारे क्वेश्चन जो कि आपका CUET BEd 2023 में ये सारे क्वेश्चन जो कि ये पूछा गया है ऑलरेडी, आप चेक कर सकते हो क्वेश्चन पेपर। नेक्स्ट है what is the status given to Hindi language by constitution of India in article 343(1। तो आर्टिकल 343(1 में जो कि हिंदी लैंग्वेज का जो कि स्टेटस क्या है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में? Link language, official language, national language या फिर एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज। तो दोस्तों यहाँ पर जो कि राइट आंसर रहेगा ये ऑफिशियल लैंग्वेज जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। ठीक है, इंग्लिश लैंग्वेज का जो कि स्टेटस रहेगा associate official language and Hindi language जो कि रहेगा ये ऑफिशियल लैंग्वेज होगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर आपका सही होगा, हिंदी लैंग्वेज जो कि ऑफिशियल लैंग्वेज होगा। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है Shahrukh Khan a renowned Indian film actor has received honorary doctorate from the dash university, University of Berlin, La Trobe University Melbourne, option three रहेगा यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लासगो या फिर जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी। तो दोस्तों यहाँ पर जो कि आपका सही आंसर रहेगा ये ऑप्शन नंबर दो जो कि यहाँ पर आपका होगा ला ट्रोबे यूनिवर्सिटी मेलबर्न से जो कि है उनको जो कि है मिला है ये डॉक्टरेट उपाधि। Okay, next.
नेक्स्ट है, in the film Iqbal released in 2005, Iqbal is a dash boy who dream of playing cricket for India. Iqbal जो कि एक फिल्म है जो कि 2005 में जो कि रिलीज किया गया था, तो इकबाल एक क्या है जो कि कैसा बॉय है जो कि है who dreams of playing cricket for India, जो कि उसका जो कि ड्रीम जो कि है इंडिया के लिए क्रिकेट खेलना उसका जो कि सपना था। ओके, तो यहाँ पर जो हम देखें तो visually challenge, deaf and mute, locomotor disable या फिर पोलियो विक्टिम। दोस्तों यहाँ पर जो कि सही आंसर रहेगा ये डीफ एंड म्यूट जो कि यहाँ पर सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है मैथमेटिक्स से रिलेटेड होगा, ये लास्ट क्वेश्चन होगा फ्रेंड्स आज का। See the diagram and think about the right responses that is the figure show. इसमें जो कि यहाँ पर जो कि फिगर है ये कौन सा ऑप्शन को जो कि है दिखा रहा है, यहाँ पर जो कि कौन सा ऑप्शन जो कि है बनेगा, कौन सा ऑप्शन जो कि ये वाला फिगर बनेगा। ठीक है, तो सारे ऑप्शन का जो कि यहाँ पर हम फिगर बनाते हैं दोस्तों। फर्स्ट जो कि रहेगा A intersection B intersection C. Okay, तो यहाँ पर हम देखें तो इसमें हम बनाते हैं कैसे फिगर बनेगा। तो फर्स्ट जो कि यहाँ पर आपका रहेगा ए इंटरसेक्शन बी, तो यहाँ पर हम ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो ए इंटरसेक्शन बी, तो ए इंटरसेक्शन बी में जो कि ये वाला पार्ट आ जाएगा ए इंटरसेक्शन बी में, ठीक है, जो कि दोनों में होगा, सेट ए में भी होगा और सेट बी में भी होगा, जो कि ए इंटरसेक्शन बी में ये हो जाएगा। तो उसमें जो कि आपको इंटरसेक्शन सी भी जो कि लेना है, तो आपको जो कि मिलेगा यहाँ पर जो कि आपका ये वाला पार्ट होगा जो कि सी भी होगा, ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन जो कि सी होगा, ये वाला पार्ट, ओनली ये वाला पार्ट। तो यहाँ पर ऑप्शन में जो कि जो आपका जो कि है आप देख सकते हो ये वाला फिगर जो कि बनेगा पहले वाला ऑप्शन का। ठीक है, तो यहाँ पर जो कि पिंक वाला जो कि कलर है ऐसे जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, A intersection B intersection C में। ठीक है, नेक्स्ट जो कि यहाँ पर हम देखें तो A intersection C, A intersection C कैसे बनेगा देखो, तो ऐसे फिगर है, ये सेट ए बी सी है वेन डायग्राम है। तो ए इंटरसेक्शन सी में जो कि यहाँ पर आपको पार्ट दिखा जो भी होगा यहाँ पर हम देख लेते हैं ए इंटरसेक्शन सी, तो ए इंटरसेक्शन सी में जो कि ये वाला पार्ट होगा। ठीक है, तो ऑप्शन में आप देख सकते हो कि ए सी जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला पार्ट है, तो यहाँ पर तो ऐसा नहीं है, तो ऐसा यहाँ पर दूसरा बन गया, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर टू भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर थ्री का यहाँ पर हम बनाते हैं, ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पर हम कैसे होगा देखो, ए है, बी है और सी है, तो ए इंटरसेक्शन बी, तो ए इंटरसेक्शन बी में कौन सा पार्ट्स आएगा, ए वाला पार्ट आएगा ए इंटरसेक्शन बी में, और उससे जो कि आपको माइनस सी करना है। ठीक है, तो माइनस सी करेंगे तो यहाँ पर आपका कौन सा पार्ट बनेगा देखिए, माइनस यहाँ पर हम सी करेंगे तो ये वाला पार्ट बनेगा, ऊपर वाला पार्ट छोटा सा वाला, ठीक है। यहाँ पर हम सी को कट कर लेंगे तो, तो ऐसा बनेगा। तो यहाँ पर ये वाला फिगर भी तो नहीं बन रहा है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर हम फोर देखें तो यहाँ पर आपका ऑप्शन यहाँ पर फोर देखो आप, तो ए बी एंड सी है, तो A intersection B, A intersection B मतलब ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट है। तो ऐसा ही जो कि यहाँ पर आपका ऑप्शन में ही है, आपका क्वेश्चन में ही है, देख सकते हो। ए इंटरसेक्शन बी को जो कि ये दिखा रहा है ये वाला पार्ट, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो कि आपका सही आंसर जो कि रहेगा ये ऑप्शन नंबर फोर होगा, ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। सो फ्रेंड्स आज का इस वीडियो में इतना ही था। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर लीजिएगा एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you friends, thank you for watching.